महांकाल जाई शरी महांकाल कैसे पहचानना है ये लोग आखिरकार है कौन और इससे जो परिशानिया हमें हो रही होगी वो देखिए पहले आप परिशानी समझ ले इससे आपको identify हो जाएगी कि हम तकलीफों में चल रहे हैं जैसे पहला संकेत होता है हमारे काम नहीं बनना हम बहुत महनत करते हैं हम कातार बीमारहते रहने हैं और खर्चे सवथही बढ़ते रहे हम चाहते कर भी उने खर्चो को कम नहीं हो पाते हैं और बाहर आना है वो भी मैं आपको बता दूँगा और इसके साथ एक बात और ये जान लेना है आपको कि इनसे कैसे हमें बचना चाहिए तो सबसे पहले इस वीडियो को थोड़ा सा आगे बढ़ों आपसे एक छोटा सा निवेदन है कि अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्रा करा रखा या काला जदू की बात होती है तो एक mentality नबनाई जैसे बहुत से लोग बोल देते ं आपको कि किसीने कुछ कर रखा और जैसे ये कोई ने कहा आपके दिमाग में ये बात चालू हो जाती कि किसी ने कुछ कर रखा, आप ऐसा विहवार करने लग जाते, आपको चीजे वैसी समझ आने लग जाती, आप उसके लिए बहुत से तांत्री को और बहुत से पैसों और ठगों में चले जाते हैं। इसका एक ही हल है इसका एक ही उपाय है कि अगर आपको असा लगता है किसी नो कुछ करा रखा है तो अपने घर में 24 गंटे हनुमान चलिसा का पार्ट आप मोबाइल में डाउनलोड करके चला ले या ओडियो टेप में लगा ले या आपको जैसा भी उचित लगे ऐसा आप र जिससे दड़िता आती है जिससे हमारे काम नहीं बनते है घर में हम परिशान रहते हैं घर में कहीं सारी चीज़े नेगिटिव नेगिटिव होती रहती है उसके मूल कारण है कबार जो भी आपके अनूपयोगी चीज़े उन्हें अभी इसी वक्त आप या तो बेज दे जर मस्या होती है तो अगर आपको अच्छा लगो लाइक करें शेयर करें कमेंट्स करें वाम नमस्ची वाइए